अस्सलाम अलेकम वेलकम और वेलकम बैक टू मैं चैनल हैद्राबादी टंग्स किचन आज हम बनाएंगे बिहारी स्टाइल में मटन की रेसिपी फेमस कूकर मटन रेसिपी तो इसके लिए हम लेंगे मटन को लेली में धोके 300 ग्राम मटन है ये दो मीडियम साइज के प्यास लेलींगे हम कट करके अधर ग्लसन का पेस लेलींगे वन स्पून हल्दी पॉडर लेलींगे आधा स्पून लाल मिर्ज पॉडर लेलींगे हम दो स्पून लाल मिर्ज पॉडर आप अपने टेस्ट के साब से लिए जी नमक लेलींगे हम वन स्पून नमग भी आप अपने टेस्ट के सापसी लिजी धन्या ले लिए हम मोटा-मोटा कोट के धन्या ले लिए में बहुत बारीक पिसेवा नहीं है ये गरम मसला पड़ ले लिए अधा स्पून से भी कम चिली फ्लेक्स ले ले लिए लाल मिर्चाओं को कोट के लिए से है ये मिर्ची अब हम इसमें कोट मिर दाल देंगे थोड़ी सी दो के कट करके ले लिमें अब हम इसमें देही डाल देंगे दो स्पून देही लिमे अब यह सब चीजाओं को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे अगर आप कुछ देर मारिनेट करके रखना चाहरे तो रख सकते तो और टेस्ट अच्छा था अगर जब कजब बनाना चाहरे थे बनाने सकते अब हम गैस पे कोकर को चड़ा लेंगे कोकर गरम होगे अब हम इसमें कोकिंग ओल दाल देंगे अब हम इसमें बड़ी अलेची दाल देंगे दो दो तेस पत्ता दाल देंगे अब जो मारिनेट करके रख लेए थे मुझा अब आट कर देंगे इसमें जो बचा हुआ था वो बैट कर देंगे इसमें मिक्स कर देंगे हम माटन को आइल में कुछ देर तक मिर्ची की स्मेल पकने तक हुन लेंगे हम इसी तरह से अब हम इसमें दो लेशन के डल्लियां दाल देंगे फिर से मिक्स कर देंगे अब हम इसमें पानी एट कर देंगे पानी एट करने के बाद में अच्छे से मिक्स करके हम कूकर का ढखकन लगा के गोश गलने तक हम पका लेंगे अब हम चेक कर लेंगे यह देखिए पानी सुग्या इसमें का प्याज को हम भुन लेंगे थोड़ी देर के लिए यह देखिए अच्छे से गल गई प्याज भी कुछ देर तक भुन लेना हम इसको थोड़ी सी कॉत्मीर दाल देंगे हम फिर से मिक्स कर लेंगे हम बहुत मज़े का बनता साला निये लोफ लेंपे कुछ देर के लिए हम पका लेंगे इसको यह देखिए रेडी हो गया सालन बिहारी स्टाइल में तो हम डिशॉट कर लेंगे इसको मज़ेदार ग्रेवी के साथ रेडी हो गया बिहारी स्टाइल फेमस कूकर मटन रेसिपी जब भी आप मटन रेसिपी बना रहे तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राइ किजिए इन्शाख आपको जरूर पसंद आएगी इन्शाख लेने के बाद में हम कुद्मिर से डेकोरेट कर लेंगे हम गानिश कर लेंगे तो यह थी आज की रेसिपी बिहारी स्टाइल फेमस कूकर मटन रेसिपी पूरी वीडियो देखने के बाद आपको रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए और जो मेरे चैनल पर नए हैं मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए थैंक्स पर वाचिंग मिलते हैं अंगली वीडियो में अल्ला हाफिस